Parwal ki sabji तो आपने अनेकों बार बनाई होगी और हज़ारों बार खाई होगी। तो चलिए आज मैं आपके लिए परवल बनाने का एकदम नया, अलग और बहुत ही आसान तरीका लेकर आई हूँ जो आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। इसके लिए मैंने यहाँ पे 400 ग्राम के आसपास परवल लिए हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, परवल का छिलका हटा लेंगे। तो चलिए मैं बताती हूँ परवल को कैसे छीलना है। तो इस तरीके से देखिए परवल को थोड़ी थोड़ी दूरी पर छील करके रेडी करना है। देखिए तो जैसे ही परवल इस तरीके से छिल जाएंगे, इनके दोनों किनारे कट करके हटा लेंगे। इसी तरीके से चलिए मैं एक परवल और आपको छील करके दिखा देती हूँ। इस तरीके से देखिए इनको थोड़ी थोड़ी दूरी पर छीलना है, मतलब इनका पूरा छिलका नहीं हटाना है। अब हम इनके दोनों किनारे ऐसे कट कर लेंगे। इसी तरीके से फ्रेंड्स मैं सभी परवल को छील करके रेडी कर ली हूँ। ये देखिए अब हम इनको दो से तीन पानी अच्छे से धो लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स परवल को मैंने अच्छे से धो लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक सूती कपड़ा लेंगे या फिर किचन टॉवल, उसके ऊपर परवल को रखेंगे और अब हम इनको अच्छे से पोंछ लेंगे। तो परवल में बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए, परवल बिल्कुल ड्राई होना चाहिए। तो इस तरीके से देखिए हल्के हाथों से टैप करते हुए परवल को अच्छे से सुखा लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स परवल को मैंने अच्छे से पोंछ लिया है। देखिए अब हम इनको इकट्ठा कर लेंगे। तो इस तरीके से परवल को पोंछ लेने से परवल में जो भी एक्स्ट्रा पानी आए रहते हैं वो बिल्कुल अच्छे से सूख जाते हैं, परवल बिल्कुल ड्राई हो जाते हैं। देखिए तो परवल को मैंने अच्छे से पोंछ लिया है, अच्छे से ड्राई हो गए हैं। तो चलिए अब हम इनको कट कर लेते हैं। तो एक परवल ऐसे हाथ में लेंगे और इनको बीच में से ऐसे एक बार चीरा लगाएंगे लंबाई में, और इस तरीके से इनको कट करके एक परवल में ऐसे दो भाग करेंगे ऐसे। तो मैंने यहाँ पे परवल को ऐसे लंबाई में दो भाग किया है, आप चाहें तो चार भाग भी कर सकते हैं, मतलब एक भाग से दो भाग और फिर एक भाग से दो भाग। इसी तरीके से देखिए फ्रेंड्स सभी परवल को मैंने कट करके रेडी कर लिया है। तो चलिए अभी इनको साइड में रखेंगे और सबसे पहले मसाला रेडी कर लेंगे। तो इसके लिए एक मिक्सर जार में डालेंगे आधा चम्मच धनिया, आधा चम्मच जीरा, सात से आठ छिली हुई लहसुन की कलियां, तीन हरी मिर्च। इसमें हरी मिर्च का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है, लेकिन अगर आपको हरी मिर्च ना पसंद हो तो इसके जगह पर लाल सूखी मिर्च भी ले सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच पपी सीड्स, इसको खसखस या फिर पोस्ता भी बोलते हैं। इसमें इसका टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त आता है, तो इसको डालना बिल्कुल भी ना भूलें। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर मसालों को पीस लेंगे और एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स मसाले पीस चुके हैं, ये देखिए, और एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार है। तो चलिए अभी इनको साइड में रखेंगे। अब चूल्हे पर चढ़ा देंगे कढ़ाई, गैस ऑन करके इसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच तेल। मैंने यहाँ पे सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है, लेकिन आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जो आप खाते हो, जो आपको पसंद हो। तेल गर्म होते ही इसमें डाल देंगे कटे हुए परवल। गैस का फ्लेम इस टाइम लो टू मीडियम रखेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर परवल को ऐसे अलटते पलटते तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि परवल के ऊपर बढ़िया से गोल्डन लेयर ना आ जाए। तो परवल को फ्राई करते समय बीच बीच में ऐसे चलाते ज़रूर रहिएगा, अलट पलट करते ज़रूर रहिएगा, नहीं तो परवल चारों तरफ अच्छे से फ्राई नहीं होंगे और नीचे से एक ही तरफ जल जाएंगे। तो ऐसे बीच बीच में चलाते हुए परवल को फ्राई करें।
तो लीजिए फ्रेंड्स, परवल हमारे बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं। आप देख सकते हैं इन पर बहुत ही बढ़िया गोल्डन लेयर आ गया है, ये देखिए। तो बस चलिए अब हम इनको निकाल लेंगे। तो ऐसे साइड में लाकर कुछ सेकंड तक रुकेंगे ताकि जो भी परवल में एक्स्ट्रा तेल आया हो वो निकल करके कढ़ाई में ही रह जाए। और इसी तरीके से सभी परवल को निकाल लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, सभी परवल को मैंने निकाल लिया है और आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है। तो चलिए अभी इनको साइड में रखेंगे। अब इसी तेल में डाल देंगे आधा चम्मच जीरा और जीरा को हल्का सा फ्राई होने देंगे। जैसे जीरा हल्का सा फ्राई हो जाएगा इसमें डाल देंगे तीन मीडियम साइज का ऐसे बारीक कटा हुआ प्याज। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम टू हाई रखेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज का कलर बढ़िया से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। फ्राई करते समय ऐसे बार बार चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे ताकि प्याज चारों तरफ अच्छे से फ्राई हो और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो लीजिए फ्रेंड्स, प्याज हमारा बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है। आप देख सकते हैं इनका कलर बहुत ही बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो गया है। देखिए, तो प्याज को बस हमें इतना ही फ्राई करना है, इसे ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के टमाटर को ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। आप चाहें तो टमाटर का पेस्ट भी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। अब टमाटर को भी हम दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे ताकि जो टमाटर का कच्चापन है ना वो निकल जाए। भूनते समय ऐसे बार बार चलाते रहेंगे। तो दो से तीन मिनट हो गए मुझे टमाटर को भूनते हुए मीडियम फ्लेम पर और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, टमाटर बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं देखिए, और हल्के से सॉफ्ट भी हो गए हैं। तो बस इनको एक बार और अच्छे से ऐसे चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे पीसे हुए मसाले जो हम लोग पीस करके रखे थे। जार में थोड़ा सा पानी डाल करके क्लीन करते हुए इसी में ऐड कर लेंगे। साथ ही में डाल देंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जितना आपको तीखा पसंद हो, कम या ज़्यादा, और स्वाद अनुसार नमक। अब इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम लो टू मीडियम रखेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर मसालों को ढक करके आठ से दस मिनट तक भूनेंगे। बीच बीच में ढक्कन हटाकर चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे ताकि मसाले चारों तरफ अच्छे से कुक हों और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो आठ से दस मिनट हो गए मुझे मसालों को भूनते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पर और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मसालों से तेल सेपरेट होने लगे हैं और मसाले खूब अच्छे से कुक हो गए हैं। ये देखिए, मसालों का टेक्सचर देख सकते हैं आप, मसाले कितने बढ़िया से भुन गए हैं। तो बस अब हम इसमें डाल देंगे फ्राई किए हुए परवल। गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। अब हम क्या करेंगे, मसालों के साथ परवल को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर ढक करके दस से बारह मिनट तक पकाएंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, परवल को मैंने मसालों के साथ अच्छे से मिला लिया है। तो चलिए अब हम इनको ढक देते हैं दस से बारह मिनट के लिए। तो इनको पकाते समय बीच बीच में ऐसे ढक्कन हटा हटा करके चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे ताकि चारों तरफ अच्छे से कुक हो और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो ऐसे बीच बीच में ढक्कन हटा हटा करके चलाते हुए, मिक्स करते हुए इनको पकाएंगे और फिर से ढक देंगे।
तो 10 से 12 मिनट हो गए मुझे इनको लो फ्लेम पर पकाते हुए। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी सुपर डिलीशियस परवल की सूखी सब्जी बन के रेडी है एकदम नए तरीके से, नए टेस्ट में। यकीन मानिए फ्रेंड्स, इस तरीके से एक बार परवल बना लिए ना तो हर बार इसी तरीके से बनाएंगे, क्योंकि इसका स्वाद भूल ना पाएंगे आप। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इनको ढक करके 2 से 3 मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि हरा धनिया का फ्लेवर इसमें अच्छे से चला जाए। उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारी परवल की ये सुपर डिलीशियस नई रेसिपी। तो इस तरीके से परवल जिनको भी बनाकर खिला देंगे ना, यकीन मानिए फ्रेंड्स, सब लोग तारीफ करते नहीं थकेंगे और उंगलियां चाट चाट करके खाएंगे। आप इसे रोटी से खाइए या पराठा से, पूरी से खाइए या फिर दाल चावल के साथ, सबके साथ ये खाने में सुपर डिलीशियस लगता है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से परवल बनाए, खाएं, इंजॉय करें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, अपने ढेर सारे दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।